आप सभी का स्वागत है हमारे channel पे। आज एक सोच रहे थे एक चीज़, गजब का चीज़ आया मेरे दिमाग में। इनका नाम सुने हैं, Alexander the great, the great Alexander या अलेक्जेंडर द ग्रेट, और चंद्रगुप्त, उसके बाद हो गए कर्ण, परशुराम, द्रोणाचार्य। इन सब में पता है कॉमन क्या चीज़ है? कॉमन ये है कि इनके गुरु महान थे। देखिए, अलेक्जेंडर के जो गुरु थे ना वो थे अरिस्टोटल, आई थिंक आप लोग नाम सुने होंगे, अरस्तु। चंद्रगुप्त के जो गुरु थे ना वो थे चाणक्य, और इन लोग के जो गुरु थे ना वो थे परशुराम। जिनके गुरु महान उनके चेला भी महान, जिनके गुरु महान उनके चेला भी महान, जिनके गुरु महान उनके चेला भी महान। मतलब जैसा गुरु वैसा चेला। क्यों समझा रहे हैं वो समझ गए होंगे। कहने का जो मतलब है वो ये कि पढ़ना है, मेहनत करना है। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, अच्छा लगे तो भी कमेंट कर दीजिए, नहीं अच्छा लगे तो भी कमेंट कर दीजिए। आज हम लोग नया एक चैप्टर शुरू करेंगे, Genetics. अच्छा, सारा चैप्टर का धीरे धीरे अपलोड कर दिया जाएगा, पूरा बायो अपलोड होगा। आज जो चैप्टर शुरू करेंगे वो है Genetics. देखिए, हम लोग Genetics को जो है ना समझने के लिए पहले दो शब्द समझते हैं। एक होता है inheritance और एक होता है variation. इसका क्या मतलब है वो सुनिएगा। कोई भी एक जीव हो, मान लीजिए ये हमारा एक दोस्त है जिसका नाम है प्रेम, ठीक, प्रेम। इसको एक, इसको हेयर लॉस बहुत होता है, मतलब ये टकलू है, टकलू, ठीक, बाल। ये इसकी वाइफ है, आ, मान लेते हैं प्रेमनी, इसके बढ़िया बाल हैं। इस दोनों से जो है ना, मान लीजिए बारह चाइल्ड हुआ, एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह है ना, चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह, बारह चाइल्ड हुआ। हम जब देखते हैं इस बारह चाइल्ड में से पहले तीन चाइल्ड के पास हेयर नहीं था, अगले तीन चाइल्ड के पास हेयर मीडियम में था, अगले बाकी चाइल्ड के पास हेयर फुल था, हेयर फुल था। पहला character. प्रेम जो है वो है गोरा, इसकी वाइफ जो है हल्का ब्लैक है, मुलेटो टाइप का है, मान लेते हैं ब्लैक है। हम देखते हैं जिसके पास हेयर नहीं था ना वो ब्लैक था, जिसके पास हेयर मीडियम था वो ना तो गोरा था ना ब्लैक था, वो था मुलेटो, मतलब श्यामला। जिसके पास हेयर था ना वो था गोरा।
क्या देख रहे हैं कि gene ऊपर से जो है कुछ ना कुछ आया है नीचे की जनरेशन में, मतलब इसका character इसका character मिक्स हो गया है, किसी किसी में इसका character के साथ इसका character आ गया, इसके character के साथ इसके character के साथ इसका character आ गया, और किसी किसी में दोनों मिक्स हो गया। ऐसा कोई भी चीज़ जो ऊपर के जनरेशन से नीचे की जनरेशन में जा रहा हो, इसी प्रक्रिया को बोलते हैं inheritance. क्या बोलते हैं? inheritance. और जो चीज़ जाता है उसको बोलते हैं gene. तो inheritance का क्या हुआ मतलब? Transfer of gene from upper generation to lower generation is known as inheritance. और variation क्या होता है? एक ही जनरेशन में जो हमको चेंज मिल रहा है ना स्पीसीज, उसी सिबलिंग या उसी ऑफ स्प्रिंग या उसी स्पीसीज के अंदर, उसको बोलते हैं variation. एक बार और, transfer of gene from upper generation to lower generation is known as, is known as inheritance. और variation क्या होता है? variation का मतलब होता है एक ही जनरेशन में जो हमको स्पीसीज में डिफरेंस मिल रहा है, किसमें? स्पीसीज में डिफरेंस मतलब चेंज, उसी को बोलते हैं variation. स्पीसीज का मतलब जीव, डिफरेंस का मतलब बदलाव। तो Genetics क्या बनेगा? Genetics is a study of inheritance and variation. Genetics वैसे सब्जेक्ट को बोलते हैं जिसमें हम अध्ययन करते हैं inheritance और variation को। Inheritance क्या हो गया? Inheritance is transfer of gene from upper generation to lower generation. Variation क्या हो गया? The difference seen in a generation in a species is known as variation. तो अगर आज के बाद Genetics दिमाग में आया तो Genetics दिमाग में आने के साथ अपने पास दो वर्ड मेरे दिमाग में आ जाना चाहिए। पहला inheritance, दूसरा variation. समझ गए inheritance और variation? जिसको लिखना वो लिख लीजिएगा। Inheritance मतलब हुआ transfer of gene from upper generation to lower generation is known as inheritance. और variation का मतलब हो गया the difference seen in a generation in a species is known as variation. तो genetics is a study of inheritance and variation. अगला देखते हैं हम लोग, इसको थोड़ा आगे बढ़ने से पहले कुछ साइंटिस्ट वाइंटिस्ट का नाम याद कर लेते हैं, सही रहेगा। पहले साइंटिस्ट का नाम है G J Mendel, Gregor John Mendel, सब नाम सुना होगा। दूसरे साइंटिस्ट का नाम है डब्ल्यू वैटसन। तीसरे साइंटिस्ट का नाम है टी एच मॉर्गन। चौथे साइंटिस्ट का नाम है ए गेरोल्ट, एग रोल नहीं, ए गेरोल्ट। जी जे मेंडल साहब। अच्छा, जब भी कोई साइंटिस्ट जो होता है ना, किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी फील्ड में पहली बार काम करता है ना, तो उसको बोलते हैं फादर, उस फील्ड का फादर बोलते हैं। जैसे मान लीजिए आप में से कोई किसी कोई भविष्य में पढ़ लिख के कोई एक नया फील्ड में काम किया, आप में से कोई, हम या कोई भी अगर किसी नया फील्ड में काम करेंगे, कोई चीज़ नया बनाएंगे, तो जो चीज़ हम बनाएंगे ना उसके हम फादर कहलाएंगे। मदर नहीं कहते हैं, फादर ही कहते हैं। महिला भी रहेगी फिर भी उसको फादर कह देंगे। तो जे-, जो Genetics का सबसे पहली बार सही तरीके से यूज करना सिखाया, सबसे पहली बार पढ़ना सिखाया Genetics को सही तरीके से साइंस के अनुसार, वो थे मेंडल साहब। चूँकि सबसे पहली बार Genetics को ये लाए तो इनको बोलते हैं फादर ऑफ Genetics। क्या बोलते हैं इनको? Father of Genetics। अब दूसरा आता है, ये जो Genetics था वो स्टार्टिंग का था, जो पहले के टाइम में Genetics हुआ करता था उसको या ये भी तो बोल सकते हैं क्लासिकल Genetics या ट्रेडिशनल Genetics। क्लासिकल या ट्रेडिशनल नाम सुनते होंगे ये दोनों शब्द बहुत ज़्यादा। एक होता है मॉडर्न, मॉडर्न मतलब आधुनिक, क्लासिकल या ट्रेडिशनल मतलब जो पहले चला करता था। बोलते नहीं कि हमारा ट्रेडिशनल कल्चर खराब होते जा रहा है वेस्ट के कारण। क्लासिकल सॉन्ग सुनते हैं, क्लासिकल सॉन्ग मतलब पुराना सॉन्ग, क्लासिकल मतलब होता है पुराना। या तो इनको बोलिए फादर ऑफ Genetics या father of classical Genetics, traditional Genetics, ये भी सही है। डब्ल्यू बेटसन साहब को बोलते हैं father of modern Genetics। Modern Genetics मतलब आधुनिक Genetics के जनक माने जाते हैं डब्ल्यू बेटसन। क्या मतलब है इसका? अगर हमको क्वेश्चन पूछे who is the father of Genetics, G J Mendel. Who is the father of classical Genetics, G J Mendel. Who is the father of traditional Genetics, G J Mendel. Who is the father of modern Genetics, W Bateson. जब तक ये शब्द ना आए तब तक हम डब्ल्यू बेटसन को टच नहीं करेंगे। जैसे ही हमको शब्द आ जाए मॉडर्न, हम डब्ल्यू बेटसन को टच कर देंगे। आगे क्या हुआ, ये सब तो दिन, ये सब तो सही काम कर रहे थे। एक साइंटिस्ट थे टी एच मॉर्गन और एक जीव का नाम था ड्रोसोफिला। क्या नाम था? ड्रोसोफिला। इस जीव पर वो टी एच मॉर्गन साहब एक्सपेरिमेंट किए, जेनेटिकल एक्सपेरिमेंट किए। तो इनको सबसे पहली बार ये जेनेटिकल एक्सपेरिमेंट किए बहुत ज़्यादा लेवल पे, तो इनको बोल देते हैं father of experimental Genetics। Experimental Genetics एक बार इनको बोले सीधा फादर ऑफ Genetics, इनको बोले फादर ऑफ मॉडर्न Genetics, और इनको क्या बोल दिए हैं? Father of experimental Genetics। क्यों एक्सपेरिमेंटल Genetics बोलते हैं? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा एक्सपेरिमेंट किए थे किस पे? ड्रोसोफिला पे, या जेनेटिकल एक्सपेरिमेंट किए थे बहुत ज़्यादा। अगले साइंटिस्ट हैं ए गेरोल्ट। ए गेरोल्ट साहब का काम बड़ा लाजवाब है।
एक शब्द होता है इनबॉर्न। इनबॉर्न का मतलब होता है जन्मजात। ऐसा कोई भी चीज़ जो हमको जन्म से मिला हो उसको बोलते हैं इनबॉर्न character. जैसे हमारा मैक्सिमम character माँ बाप से मिलता है, तो जो character हमारा है, जैसे हम काले हैं कि कहीं ना कहीं हमको ऊपर के जनरेशन से आया है, उसको बोलेंगे इनबॉर्न। मेरा ब्लैक होना ये इनबॉर्न character है। मेरा मैथ अच्छा था, मेरा मैथ अच्छा होना ये कहीं ना कहीं इनबॉर्न में जाता है, gene के इन्फ्लुएंस में जाता है। तो इनबॉर्न का मतलब हो गया जन्मजात। एक डिजीज हम लोग में मिलता था पहले, एल्केप्टो, पहले क्या अभी भी मिलता है, एल्केप्टोन यूरिया, इसी को बोलते हैं ब्लैक यूरिन डिजीज। क्या बोलते हैं इसको? Black urine disease. D Z E S, D Z E S short form होता है डिजीज का। ये डिजीज जो होता है वो इनबॉर्न डिजीज होता है। इनबॉर्न डिजीज का मतलब होता है जन्मजात बीमारी होता है। ऐसा बीमारी है जो हमको अपर जनरेशन से आया है, जो अभी नहीं बना है हमारे में, जो ऊपर के जनरेशन से ही आ गया है हमारे में। कौन सा डिजीज था? एल्केप्टोन यूरिया या ब्लैक यूरिन डिजीज। इसको सबसे पहली बार खोज किए ए गेरोल्ड साहब। इसको खोज किए और एक बुक है जो ये लिखे, वो लिखे वो book inborn error of metabolism. अब भाई साहब ये मेटाबॉलिज्म शब्द आ गया। मेटाबॉलिज्म क्या होता है? मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए ये कोई जीव है, इस जीव के अंदर मिलने वाला जितना भी रिएक्शन है ना, जो इसको जिंदा रख रहा है, उसी को एक साथ बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है इस जीव के अंदर मिलने वाला हर एक केमिकल रिएक्शन, उसको बोलते हैं मेटाबॉलिज्म। कोई जीव जिंदा है क्योंकि उसमें मेटाबॉलिज्म मिल रहा है, अगर जीव मरना, मर गया है या मरना चाह रहा है तो उसको मेटाबॉलिज्म बंद करना होगा। और अगर इस मेटाबॉलिज्म के एक स्टेप में भी दायां बायां हुआ तब उसमें आ जाएगा डिजीज या डिसऑर्डर, कोई भी बीमारी आ जाएगा। इन बुक का नाम क्या है? Inborn error of metabolism. Inborn मतलब जन्मजात, एरर मतलब गलती, डिफरेंस, मेटाबॉलिज्म मतलब सारा केमिकल रिएक्शन। कोई भी जन्मजात में, जन्मजात के कारण होने वाला मेटाबॉलिज्म में जो डिसऑर्डर है, उसी बुक, उसी के आधार पर बुक का नाम दे दिए। चूंकि ये सबसे पहली बार ह्यूमन में डिस्कवर किए, इसलिए ए गेरोल्ड साहब को बोलते हैं फादर ऑफ ह्यूमन Genetics. बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ह्यूमन Genetics के जनक ए गेरोल्ड साहब को बोलते हैं। अभी मान लीजिए आगे जाके किसी पे काम करिएगा, मक्खी पे, हाउस फ्लाई पे, कोई हाउस फ्लाई पे काम कर दिया father of house fly genetics, कोई डॉग पे काम कर दिया फादर ऑफ डॉग Genetics, कोई कैट पे काम कर दिया फादर ऑफ कैट Genetics. यही, यही प्रक्रिया होता है। तो कितने साइंटिस्ट आए अपने? चार। फादर ऑफ Genetics किनको बोलेंगे? जीजे मेंडल को। फादर ऑफ एक्सपेरिमेंटल Genetics किसको बोलेंगे? टी एच मॉर्गन को। फादर ऑफ Father of modern genetics किसको बोलेंगे? डब्ल्यू बेटसन को। और फादर ऑफ ह्यूमन Genetics किसको बोलेंगे? ए गेरोल्ड को। इनको फादर ऑफ ह्यूमन Genetics क्यों बोले? क्योंकि ये सबसे पहली बार एक जन्मजात बीमारी का खोज किए थे। क्या नाम था उसका? एल्केप्टोन यूरिया, जिसको कॉमनली क्या कहते हैं? ब्लैक यूरिन डिजीज। ये इस बीमारी को किस बुक में लिखे थे? बुक का नाम था इनबॉर्न एरर ऑफ मेटाबॉल, अच्छा ऑफ छूट गया, sorry, inborn error of metabolism. ठीक है, आगे देखते हैं। हम लोग Genetics को पढ़ने के लिए इसका कुछ टर्मिनोलॉजी पढ़ेंगे। अगर हम लोग को टर्मिनोलॉजी समझ में आ जाएगा तो Genetics समझ में आ जाएगा। पहला टर्मिनोलॉजी है character, ठीक, और दूसरा टर्मिनोलॉजी है trait. इस दोनों को सबसे पहले समझते हैं। character क्या होता है और trait क्या होता है। मॉर्फोलॉजी, मॉर्फोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल या एनाटॉमिकल, फिजियोलॉजिकल या एनाटॉमिकल। मॉर्फोलॉजिकल मतलब हो गया जो बाहर से दिखेगा, फिजियोलॉजिकल मतलब हो गया जो अंदर है या अंदर से होता है, जो बाहर से नहीं दिखता है। मॉर्फोलॉजी बाहर का एक्सप्रेशन और अंदर से के कारण जो एक्सप्रेशन होता है या अंदर जो एक्सप्रेशन होता है, एक्सप्रेशन, इसी को बोलते हैं character. Character मतलब चरित्र, बाहर से कैसा दिख रहा है, अंदर से कैसा दिख रहा होगा या है, कुछ भी मतलब उसका जो एक्सप्रेशन है उसी को बोलते हैं character. जैसे हाइट, हाइट हम देख सकते हैं बाहर से कैसा है, कलर ये भी हम देख सकते हैं, बहुत कुछ है ऐसा character. Trait क्या होता है? Trait होता है इस character का रूप, इस character का रूप मतलब form of character, form of character is trait. Character का रूप होता है trait. लिख के देखते हैं, हाइट क्या हो सकता है? दो, या तो टॉल या ड्वार्फ। कलर क्या हो सकता है? दो, या तो गोरा या काला। एक मतलब कॉमन सेंस लेने के लिए चलते हैं। अब जरा सोच के देखिए, ये जो टॉल और ड्वार्फ है ये सेम है या अपोजिट है? अपोजिट है, उल्टा है एक दूसरे के। ये गोरा और काला सेम है या अपोजिट है? अपोजिट है, मतलब उल्टा है एक दूसरे के। तो trait का डेफिनेशन हो जाता है contrasting form of character. Contrasting मतलब हो गया विपरीत form of character is known as trait.
इस फॉर्म के आगे हम क्या लगा दिए नया एक शब्द, कॉन्ट्रास्टिंग। कॉन्ट्रास्टिंग क्यों बोले हम? कॉन्ट्रास्टिंग इस, इसलिए बोले क्योंकि ये दोनों जो फॉर्म है ये दोनों एक दूसरे के उल्टा होता है, एक दूसरे के उल्टा होता है। जैसे हाइट, हाइट तो हो गया character, टॉल और ड्वार्फ हो गया trait, कलर हो गया character, गोरा और काला हो गया trait. तो character हो गया जो उसका मॉर्फोलॉजिकल और एनाटॉमिकल या फिजियोलॉजिकल एक्सप्रेशन है उसको बोलते हैं character. Trait हो गया उस character का फॉर्म, उस character का फॉर्म उसको बोलते हैं trait. और फॉर्म कैसा है, अपोजिट है, तो इसलिए बोल देते हैं contrasting form of character is known as trait. अगला शब्द है gene. Gene इसी को कभी-कभी बोलते हैं फैक्टर, इसी को बोलते हैं एलिमेंट। अब ध्यान क्यों बोलते हैं इसको ये सब सुनिएगा। फैक्टर और एलिमेंट शब्द यूज किया गया था मेंडल साहब के द्वारा, और gene शब्द यूज किया गया था जॉनसन के द्वारा। gene शब्द किसके द्वारा यूज किया था? जॉनसन के द्वारा। और फैक्टर एलिमेंट शब्द, इसी gene को फैक्टर और एलिमेंट किसके द्वारा यूज किया गया था? मेंडल साहब के द्वारा। ये क्या होता है वो सुनिएगा। हम ये सेल लिए, सेल में ये है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर मिलता है क्रोमोसोम। मान के चलते हैं ये एक्चुअली में न्यूक्लियस होता है तो क्रोमोसोम नहीं होता है, लेकिन हम मान के चलते हैं न्यूक्लियस में मिल रहा है क्रोमोसोम। क्रोमोसोम के अंदर क्या मिलता है? डीएनए। क्या मिलता है? डीएनए। ये तो है क्रोमोसोम, इसके अंदर है हमको डीएनए। इस क्रोमोसोम के किसी भी पॉइंट पे जहां हम उंगली रोक, रोक देंगे उसको बोलते हैं लोकस। क्या बोलते हैं उसको? किसी भी एक पॉइंट को क्या बोलते हैं? लोकस। मतलब पॉइंट ऑन क्रोमोसोम या position on chromosome is known as locus. Point on chromosome या position on chromosome is known as locus. Locus बोलते हैं क्योंकि इसके अंदर क्या है? डीएनए। ये हो गया लोकस। ऐसा लोकस या ऐसा सेगमेंट ऑफ डीएनए, ध्यान सुनिएगा, ऐसा सेगमेंट ऑफ डीएनए, लोकस शब्द याद रखिएगा, ऐसा सेगमेंट ऑफ डीएनए जो आरएनए बनाए और ये आरएनए प्रोटीन बनाए और ये प्रोटीन हमको character दिखा दे, उसी चीज, उसी सेगमेंट ऑफ डीएनए को बोलेंगे gene, फैक्टर या एलिमेंट। क्या कहने का मतलब हुआ? gene, फैक्टर, एलिमेंट कुछ और नहीं है, वो एक डीएनए का सेगमेंट है जो क्रोमोसोम के किसी एक लोकस पे मिलता है, जो क्या-क्या बनाता है? आरएनए, प्रोटीन, और ये क्या दिखा देता है? character. हम प्रोटीन यहाँ पे बोले हैं character दिखाएगा, मतलब character यहाँ से नहीं दिखाएगा सामान्यतः, character सीधा ये नहीं दिखाता है, ये घूम फिर करके दिखाता है। जैसे अगर डीएम को डिस्ट्रिक्ट में काम करवाना होता है तो वो काम करने नहीं जाता है, वो थाना को आदेश करता है। थाना में बैठा हुआ कर्मचारी नीचे वाले जो हवलदार होते हैं उसको आदेश करता है और हवलदार काम करता है। ये डीएम है, ये थाना है, ये हवलदार है और ये हमारा काम है। काम जो है ना प्रोटीन, काम करेक्टर का है, करेक्टर हमारा काम है, लेकिन काम वो प्रोटीन करेगा और इस प्रोटीन को आदेश आएगा आरएनए से और इस आरएनए को आदेश आएगा डीएनए से, और ये जो डीएनए आदेश करेगा ना, जो डीएनए आदेश करेगा उसी को बोल देंगे gene. तो मतलब gene डीएनए का वह भाग है या क्रोमोसोम के किसी ऐसे लोकस पे मिलता है जो आरएनए प्रोटीन बनाता है और यह प्रोटीन करेक्टर दर्शाता है। जरा सोच के देखिएगा, अगर इस लाइन को हम यहाँ रोक दें, प्रोटीन नहीं बनेगा, करेक्टर नहीं दिखेगा। ये डीएनए भले आरएनए बना रहा हो, हमको कोई मतलब नहीं है, gene नहीं कहलाएगा। सामान्यतः हम जनरली शब्द भी यूज कर रहे हैं। अगर हम यहाँ रोक दें, ये डीएनए आरएनए ही नहीं बना रहा है, अगर आरएनए नहीं बनेगा तो प्रोटीन नहीं बनेगा, प्रोटीन नहीं बनेगा तो करेक्टर तो दिखेगा ही नहीं, तो ये डीएनए का भाग क्या क-, अ, कभी भी gene नहीं कहलाएगा। अब प्रोसेस समझिएगा, डीएनए से आरएनए बनने के प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। क्या बोलते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। और आरएनए से प्रोटीन बनने के प्रोसेस को बोलते हैं ट्रांसलेशन। क्या बोलते हैं? Translation. Transcription is the process, process in which DNA form RNA, और translation is the process in which RNA form protein. Form, form बोलना है बनना, फ्रॉम नहीं, से नहीं, फॉर्म बनना, protein. And this protein character दिखाएगा, this protein show the character. तो gene डीएनए का वह भाग है जिससे आरएनए और प्रोटीन बनता है। gene डीएनए का वह भाग है जिससे आरएनए और प्रोटीन बनता है, जिससे करेक्टर दिखता है, उसी को बोलते हैं gene. gene शब्द कौन साइंटिस्ट लाए थे? जॉनसन। और इसी को फैक्टर एलिमेंट कौन शब्द बोले थे? मेंडल। इस क्रोमोसोम के किसी भी पॉइंट पे हाथ लगा देंगे तो उस पॉइंट को क्या बोलेंगे? लोकस। मतलब ये डीएनए का सेगमेंट भी किसी न किसी एक लोकस पे मिलेगा। अभी और, और टर्मिनोलॉजी पढ़ना है, उससे पहले एक चीज़ देखते हैं। कोई भी एक जीव है ना, मान लीजिए ये अगर आ, हमारा प्रेम भाई है, तो कोई भी अगर एक जीव है ना तो उसमें देखिएगा, उसमें सेल जो होता है दो प्रकार का होता है, एक होता है सोमैटिक सेल और एक होता है जर्मिनल सेल। जर्मिनल सेल या gametic cell, somatic cell, germinal cell या गैमेटिक सेल, गैमेटिक ही मान के चलते हैं, गैमेटिक सेल। अगर हम सोमैटिक सेल ऐसा होता है, ऐसा सेल होता है जो हमको बनाने का काम करता है, और गैमेटिक सेल ऐसा होता है जो हमारे फ्यूचर जनरेशन को बनाने में हेल्प करता है। एक बार, सोमैटिक सेल ऐसा होता है जो हमको बनाने में काम करता है, और गैमेटिक सेल ऐसा होता है जो हमारे फ्यूचर जनरेशन को बनाने में काम करता है, जो गैमीट बनाता है, एग बनाता है, स्पर्म बनाता है, मेल गैमीट फीमेल गैमीट बनाता है। अगर हम सोमैटिक सेल में variation करेंगे तो हम में बदलाव होगा, और अगर हम गैमेटिक सेल में variation करेंगे तो हमारे फ्यूचर वाले जनरेशन में बदलाव होगा। तो मतलब variation कितने प्रकार के हो गए? दो, somatic variation and gametic variation. Somatic variation present में जो जनरेशन है ना, प्रेजेंट जनरेशन, उसमें सुधार करने के लिए करते हैं। क्यों? क्योंकि हम में बदलाव करेगा, हम में होगा चेंज, क्योंकि ये सोमैटिक सेल में होता है। और गैमेटिक variation जो होता है ना, वो फ्यूचर जनरेशन को सुधारने के लिए करते हैं, या फ्यूचर मतलब फ्यूचर जनरेशन में अगर चेंज लाना है तो हम गैमेटिक variation करेंगे। मतलब अगर हम चाह रहे हैं कि हम काले से गोरे हो जाएं तो हम अपने सोमैटिक, सोमैटिक सेल को बदलेंगे, और हम चाह रहे हैं कि हमारा बच्चा जो है वो गोरा आए तो हम गैमेटिक सेल को बदलेंगे। दूसरा एक बात बत-, बताइए, सोमैटिक सेल कभी भी इनहेरिटेंस, इनहेरिटेबल होगा, मतलब inheritance में जाएगा या नहीं जाएगा? मतलब इसका इनहेरिट, इसका inheritance नहीं होगा, गैमेटिक variation का inheritance होगा, यही तो inheritance में जाएगा। अगर हम मान लीजिए कोई राइस प्लांट लाए हैं, ये मान लीजिए एक चावल का प्लांट है, हम चाहते हैं कि ये जो प्लांट है ना, ये प्लांट हमको प्रोडक्शन ज़्यादा दे, प्रोडक्शन मतलब उपज ज़्यादा दे, तो हम क्या करेंगे, इसके सोमैटिक सेल में चेंज करेंगे या गैमेटिक में? तो आप बोलिएगा सर अगर इस प्लांट से चाहते हैं तो हम इसके सोमैटिक सेल में चेंज करेंगे, लेकिन हम चाह रहे हैं कि इसका जो बीज आए ये भविष्य में जाके प्रोडक्शन ज़्यादा दे, तो हम इसके किस सेल में variation लाएंगे, गैमेटिक गैमेटिक सेल में variation लाएंगे, और उसको बोलते हैं गैमेटिक variation. मतलब अगर हम प्रेजेंट जनरेशन को अफेक्ट करना चाहते हैं तो सोमैटिक, और फ्यूचर जनरेशन को अफेक्ट करना चाहते हैं तो गैमेटिक। ठीक है, आज के लिए इतना ही, बाकी पढ़ेंगे अपन लोग अगले क्लास में। आप लोग कमेंट कर दीजिएगा, अच्छा लगे तो भी, ना अच्छा लगे तो भी। धन्यवाद।